Hello guys, this is your host Rahul again from Visa Pacific Consultants. मैं आज आपको बताऊंगा कि आप पैसे डिपॉजित कैसे कर सकते हैं? मतलब किसी के अकाउंट में भी आपको पेमेंट डालनी है सिंगापो में, तो वो पेमेंट आप कैसे कर सकते हैं? देखिए, यहाँ पे जो ATM होते हैं, सब में आपको डिपॉजित का मिल जाएगा, और मैं आपको लेके चलता हूँ, कैसे आप पेमेंट डिपॉजित कर सकते हैं? यह देखिए, यह ATM है, और मैं आज आपको करे के दिखाता हूँ. सिंप्ली इस ATM में आपको जाना है, फिर आपके पास अकाउंट नमर में होना चाहिए, यह नौन कार्ड बिजनस डिपॉजित सर्विसेज पे क्लिक कीजे, ठीक है? यह आपने क्लिक कर दिया, अब आपको डिपॉजित कैश करना है, क्लिक, ठीक है? फिर आप अकाउंट नम ही है, ठीक है? ऐसे आप डीटेल्स डाल सकते हैं, कंफर्म कीजे, ठीक है? और कंफर्म करने के बाद, यह देखिए, यह कंटीन्यू करना पड़ेगा आपको, आपने कंटीन्यू किया, कंटीन्यू में यह खुल गया, अब आपको जितना भी पेमेंट डालना है, तो वह जिए, इसे में देखाता हूं आपको, यह 10 सेकंड का टाइम होता है, आपको पिमेंट डालना होता है, यह देखिए, जैसे यह, मैंने टालने स्टार्च करतीया, मैंने तो देखिए, इस जा कैश कंटिंग हो रहा है, and cash counting होने के बाद ये देखिएगा ये account number एकदम सही हो जो भी आप account number में डाले हैं देखिए जैसे मैंने डाला है ये account number है 595342544001 and ये confirm का button दबाते हैं तो ये ये आ जाता है ऐसे लिखे please wait while we attend to your request and जैसे ही वो okay हो जाता है वो इसका मतलब आपके account में payment चली गई so ऐसे आप कोई भी deposit machine में cash deposit कर सकती है फिर ये आता है इसमें आपको end transaction पर click करना पड़ता है ये देखिए end transaction पर click कर दिया है और ऐसे ये receipt आजाता है यहां से ये receipt आ गई देखिए guys फिर इसमें account नमर चेक कर लीजे जिसमें आपने टाला है and good to go so this is how you deposit money in the cash machine in Singapore so thank you again guys thank you for watching our video staying connected have a nice day bye bye